और मुझे दिखाई दे रहे हैं। आ, ये एक स्क्रीन मुझे दिखा रही है, जे- नाम है जेकब करके। तो कौन बच्चा है यहाँ पर? अगर यहाँ पे भी अगर स्क्रीन खोल देंगे तो अच्छा लगेगा। चलिए, अच्छा ठीक है, ओके। तो आज की हम क्लास शुरू करेंगे। आपको याद है किस किस बच्चे को हमने पिछले संडे क्या सुना था? किसी को याद है? नहीं याद है, है ना? पिछली बार हमने क्या किया था, हमने हाफ क्लास ली थी, है ना। मैंने आपको आधी स्टोरी सुनाई थी और आधी स्टोरी के लिए मैंने आपको बोला था कि हम इसको नेक्स्ट संडे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं कि हम एक बार फिर से उसको रिकॉल कर लेते हैं, है ना। और फिर हम एक सेकेंड, ठीक है। अब मुझे ये बताओ, आपको दिखाई दे रहा है ये? कोई एक बच्चा माइक खोल के बताए, आपको स्क्रीन दिख रही है? रायका आप बताओ।
हाँ दी हाँ दिख रही है।
अच्छा ठीक है, चलिए। तो हमारी स्टोरी है, हम ये स्टोरी देख रहे हैं यिर्मयाह भविष्यद्वक्ता के बारे में। यिर्मयाह जो है वो परमेश्वर का, यीशु मसीह का एक दास है। और वो क्या है कि वो परमेश्वर से बहुत प्यार करता था और वो क्या करता था, साथ में परमेश्वर के वचन को लोगों को सुनाता था। परमेश्वर उसको अपनी मर्जी बताते थे और वो उस बात को लोगों को बताता था, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर देख रहे हैं कि कैसे यिर्मयाह भविष्यवक्ता को कहाँ पर डाल देते हैं, कुएँ में डाल देते हैं। लेकिन उससे पहले क्या बताया था निशा दीदी ने आपको कि क्या होता है कि कुएँ में डालने से पहले यिर्मयाह भविष्यवक्ता वहां तक पहुँचता कैसे है। क्योंकि ऐसा हुआ था कि यिर्मयाह भविष्यवक्ता को आ, पहरुओं का एक सरदार था। पहरुए कौन होते हैं? जो रात में जाग के चौकीदारी करते हैं ना, क्योंकि जब हम लोग सब सो जाते हैं तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी ड्यूटी होती है कि वो रात में घूम घूम के चौकीदारी करें कि कोई चोर तो नहीं आ रहा है, है ना, जिसको हम बोलते हैं चौकीदार, ठीक है। तो यिर्मयाह के समय में भी कुछ लोग ऐसे थे जो कि पहरुए थे। तो वो क्या करते थे, देखो ये इस तरह से होते हैं, सोल्जर्स के जैसे होते हैं, इनके पास वेपन्स भी होते हैं, है ना। और क्योंकि उस समय में जैसे आज हमारे यहाँ लाइट होती वैसी लाइट तो होती नहीं थी, तो वो क्या करते थे, ऐसी वाली जो देखो एक के हाथ में क्या है, टॉर्च सी है ना, तो वो उसको मशाल को लेके रखता था ताकि अंधेरे में दिखाई देता रहे कि कौन आ रहा है जा रहा है, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, जब वो देखते हैं कि यिर्मयाह भविष्यवक्ता अपने घर से कहाँ जहाँ पर वो पहले रहता था वहां से वो कहाँ जा रहा है? वो जा रहा है कहाँ पर? बिन्यामीन के फाटक में, है ना। और वहां पर जाके वो यरूशलेम के लिए जा वहां पर जाता है, है ना। क्योंकि उस समय होता क्या है कि यिर्मयाह जो है वो परमेश्वर का वचन लेके और लोगों को बताता है, है ना। तो यहाँ पर ये क्या करता है, ये जो चौकी, ये जो पहरुआ है यिरिया नाम का, ये इसको पकड़ लेता है। क्यों पकड़ लेता है? क्योंकि इसको ऐसा लगता है कि एक बार जब कसदी के लोगों ने उनके ऊपर, यरूशलेम के ऊपर चढ़ाई करी थी, यहूदा के लोगों के ऊपर चढ़ाई करी थी, तो फिर उसके बाद क्या हुआ था, फिर जब फिरौन की सेना वहां पर आने लगी तो कसदी लोग ये सुन के वापस चले गए, है ना। लेकिन क्या हुआ, यिर्मयाह ने यहूदा के लोगों को बताया कि ऐसा मत सोचो कि ये लोग वापस चले गए हैं, बल्कि क्या होगा, ये फिर से आएंगे और क्या करेंगे, ये ये यहाँ पर आके बहुत नुकसान करेंगे, है ना। ये लोगों को मार देंगे और यहाँ पर आकर हमसे लड़ेंगे और क्या करेंगे कि वो इस नगर को ले लेंगे और यहाँ पर आके आग से इसको जला देंगे, ठीक है। तो ये लोग जो थे, अब जब वो कसदी लोग वापस चले गए क्योंकि फिरौन की सेना वहां पर आ रही थी यहूदा के पास, तो इन्होंने क्या सोचा, ये यिर्मयाह ने सोचा कि यिर्मयाह जो है ये जा रहा है तो इसका मतलब है ये जो कसदी सेना जो आई थी ना, ये उनसे मिल गया है, है ना, और ये उन्हीं के पास जा रहा है। तो इसलिए वो झूठ झूठ उसको बोल के और उसको पकड़ लेते हैं, जबकि यिर्मयाह उनको बताता है कि भाई मैं वहां नहीं जा रहा हूँ, है ना। तो लेकिन ये फिर भी उसको पकड़ लेते हैं और पकड़ने के बाद क्या करते हैं, ये उसको बोलते हैं कि तू क्या कर रहा है, तू कसदियों के पास जा रहा है। लेकिन यिर्मयाह उनको बताते हैं कि नहीं मैं वहां नहीं जा रहा हूँ। फिर भी ये पकड़ लेते हैं उसको, झूठ झूठ उसके ऊपर इल्जाम लगा के, और उसको क्या करते हैं, उसको बंदी बना लेते हैं, है ना। और बंदी बनाने के बाद क्या करते हैं, ये उसको ले जाकर कहाँ पर डाल देते हैं, वहां पर एक योनातान नाम का प्रधान था, ये उसके घर में ले जाके उसको बंद कर देते हैं। क्यों? क्योंकि उसका घर उन्होंने क्या किया था, एक तरह से वो उसको जेल की तरह इस्तेमाल करने लगे थे, क्योंकि उसके घर में बहुत छोटे-छोटे कमरे थे और वो बहुत कमरे बिल्कुल बिना लाइट के अंधेरे से थे। तो जब कभी कोई गलत काम करता था तो उसको सजा देने के लिए ऐसी जगह पे बंद कर दिया जाता था। अब यिर्मयाह ने जबकि कोई गलत काम नहीं किया था, लेकिन फिर भी उसके ऊपर झूठा इल्जाम लगा के, दोष लगा के ये उसको वहां पर उसको बंद कर देते हैं। क्योंकि अब ये यहाँ पर लिखा है कि तलघर, तलघर यानी कि बेसमेंट एक होता है, घर बना होता है और उसके नीचे भी एक कमरा होता है, वो वहां पर अंधेरे कमरे में उसको बंद कर देते हैं, है ना। अब अंधेरे कमरे में बंद कर देते हैं तो होता क्या है, जब यिर्मयाह भविष्यवक्ता वहां पर बंद है तो उसी समय में क्या होता है, जो यहूदा का जो राजा था सिदकिय्याह, वो क्या करता है, वो यिर्मयाह को बुलवाता है। क्यों बुलवाता है? क्योंकि अब यिर्मयाह तो वहां पे बंद है, तो उनको पता नहीं चल रहा है कि परमेश्वर कुछ हमारे लिए बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं। तो वो क्या कहता है, वो बुला के उसको बोलता है कि क्या परमेश्वर ने कोई वचन तुमको दिया है, कुछ बताया है परमेश्वर ने कि अब आगे हमारे लिए क्या होने वाला है। तो यिर्मयाह क्या बोलता है, यिर्मयाह बोलता है कि हाँ बिल्कुल परमेश्वर ने मुझे बोला है, परमेश्वर का वचन पहुंचा है। और क्या पहुंचा है, क्या बोला है परमेश्वर ने? परमेश्वर ने बोला है कि तुमको क्या होगा कि तुम बाबुल के राजा के वश में कर दिए जाओगे, है ना। क्या होगा कि तुमको बाबुल का राजा जो है ना वो जब आएगा और वो यहाँ पर चढ़ाई करेगा और वो क्या करेगा, वो तुमको पकड़ के ले जाएगा, है ना। और क्या करा, फिर वो तुमको, तुम उसके वश में कर दिए जाओगे, है ना। और लेकिन फिर क्या होता है, ये बताते बताते यिर्मयाह क्या करता है, यिर्मयाह उस राजा से रिक्वेस्ट करता है कि भाई मुझे ये बताओ, मैं तो जो परमेश्वर बोलते हैं वो मैं तुमको बता देता हूँ, मैं कुछ गलत तो बताता नहीं हूँ, ना मैं झूठ बोलता हूँ, और अभी भी मुझे झूठ झूठ बोल के तुम लोगों ने मुझे पकड़ लिया है और कहाँ पे डाल दिया मुझे, वो अंधेरे कमरे में डाल दिया है। तो वो क्या कहता है कि मैंने तुम्हारे अगेंस्ट कोई भी ऐसा काम नहीं किया है कि तुम लोगों ने मुझे पकड़ के वहां पे उस, उस जेल खाने में तुमने मुझे बंद कर दिया है, है ना। तो आप क्या है, वो कहता है कि भाई तुम मुझे क्या करो, मुझे वहां से तुम निकल कर कि मैं वहां पे मर जाऊंगा, क्योंकि वहां पे ना तो रोशनी आती है, वहां पे बहुत मतलब बहुत खराब जगह है, वो निकलवा लो, है ना, नहीं तो क्या होगा कि मैं वहां पे मर जाऊंगा, है ना। तो राजा सिदकिय्याह जो होता है वो क्या करता है कि वो उसकी इस रिक्वेस्ट को, उसकी इस विनती को सुन लेता है, है ना, और उसको वहां से निकाल लेता है। और फिर क्या होता है कि अब यिर्मयाह को वो क्या करता है, पहरुओं के आंगन में, यानी कि जहां पे पहरुए लोग रहते थे, थोड़ा सा वो ओपन स्पेस था, वहां पे उसको वहां पे बंद कर दिया जाता है। उसको छोड़ते नहीं है वो, लेकिन वो उसको वहां पे वहां पे पकड़ के बंद, लेकिन उस जगह से हटा लेते हैं जो कि जो छोटी सी बंद छोटे छोटे कमरों में जहां पे यिर्मयाह को बंद किया जाता है। अब यिर्मयाह ने जो वचन बताया था कि बाबुल की सेना क्या है, वो फिर से तुम्हारे ऊपर चढ़ाई करेंगे और कसदी लोग जो है वो तुम्हारे ऊपर चढ़ाई करेंगे, है ना, ये यिर्मयाह ने उनको बताया था। लेकिन उसी बीच में क्या होता है, जब राजा उनसे पूछता है तो उसके बाद क्या होता है कि जब ये सारी बात हो रही है, राजा उसको निकलवा लेता है। उसी बीच में क्या होता है कि बाबुल की सेना जो होती है वो यरूशलेम को चारों तरफ से घेर लेती है, ठीक है।
अब जब ऐसा होता था उस समय में कि जब कोई दूसरे राजा की सेना जब किसी नगर को घेर लेती थी तो होता क्या था कि वो ना तो बाहर से कोई चीज अंदर जाने देते थे और बाहर क्योंकि वो लोग हैं तो अंदर से भी कोई बाहर नहीं आ पाता था। तो इस तरह से क्या होता था कि जो लोग उस नगर में होते थे उनके मतलब बहुत सी चीजों की उनको दिक्कत हो जाती थी। ना वो बाहर से कोई बाजार से चीज खरीद सकते थे, अपने घर के अंदर की चीजें भी खत्म होने लगती थी। तो ऐसे समय में बहुत मुश्किल हो जाती थी, यानी कि जो उनकी जगह का जो सामान लगता था, अब होता क्या था कि बहुत महँगा थी। तो ऐसा ही उस समय में होने लगा। और क्योंकि यिर्मयाह को अब वहाँ से योनातान के घर से निकाल के पहरुओं के आँगन में रख दिया था, तो राजा ने वहाँ पे आज्ञा दी थी कि यिर्मयाह को रोज एक रोटी दी जाएगी। लेकिन वो रोटी कहाँ से आती थी? जिस दुकान में रो, रोटियाँ बनती थी वहाँ से यिर्मयाह को आ, क्योंकि नगर में जो था वहाँ पे तो रोटी खत्म हो गई थी, बहुत महँगाई हो गई थी, तो लेकिन जहाँ जिन दुकानों में रोटी बनती थी वहाँ से यिर्मयाह को नियम से एक रोटी मिलती थी, हर दिन एक रोटी। सोचो आप, पूरे दिन में एक रोटी यिर्मयाह को मिलती थी। लेकिन ये सब यिर्मयाह के साथ क्यों हो रहा था? जबकि उसने सच बोला था, कोई गलत काम नहीं किया था, फिर भी यिर्मयाह के साथ ऐसा हो रहा था। तो कई बार बच्चों हम लोगों के साथ भी ऐसा होता है, हम बिल्कुल सही बात बोलते हैं, हम कोई गलत काम नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी जो शैतान के लोग होते हैं वो क्या करते हैं, हमको झूठ झूठ परेशान करते हैं, है ना। लेकिन उसमें क्या है, क्या यिर्मयाह वहाँ पर परेशान हुआ? यिर्मयाह ने क्या परमेश्वर की बात को बोलना बंद किया? नहीं बंद किया। यिर्मयाह वैसे ही परमेश्वर की बात को लोगों को बताता रहा है ना। और फिर क्या होता है कि यिर्मयाह भविष्यवक्ता जो होता है वो कि उसने लोगों को बताया था, राजा को बताया था कि वश में कर दिया जाएगा और इस जगह को बाबुल का राजा ले लेगा। तो यही वचन यिर्मयाह जो है वो उस समय भी प्रचार करता रहा। तो जब यिर्मयाह ये बात बोल रहा था, बता रहा था, तो वहाँ के लोग जो थे उनको ये गुस्सा आया कि कि यिर्मयाह जो है वो हमारे अगेंस्ट उल्ट ऐसी बात क्यों बोलता है, है ना। जबकि यिर्मयाह कुछ अपने मन से नहीं बोल रहा था, यिर्मयाह को तो जो परमेश्वर ने बताया था वैसे का वैसा ही यिर्मयाह उनको बता रहा था और जो होने वाला था वो ही बता रहा था। और ऐसा होने वाला था क्योंकि बाबुल के राजा ने जब चढ़ाई करी तो, तो वो उनको पकड़ के ले जाता है ना। तो यिर्मयाह यही बात उनको बता रहा था, तो ये उनको अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि शैतान के लोगों को अगर सच बात बताओ ना तो वो उनको बुरी नहीं लगती है, उनको बहुत बुरी लगती है, उनको अच्छा नहीं लगता है। वो चाहते हैं कि उनके मन के अनुसार हम अच्छी अच्छी बात बोलते रहो तो वो पसंद करते हैं, है ना। तो वो क्या करते हैं कि उन्होंने कहा कि ये जो है उन्होंने राजा से जाके बोला कि भाई ये जो यिर्मयाह जो है इसको तो तू मरवा दे। क्यों? क्योंकि वो क्या करता है कि वो हमें, हमारे मन को घबरा देता है, है ना। और क्यों? क्योंकि वो ऐसे बताता है कि ये नगर ले लिया जाएगा, बाबुल का राजा आके लड़ाई करेगा, वो उनको घेर लेगा, ऐसे ऐसे करके वो बता रहा है। तो वो क्या करते हैं कि वो कहते हैं कि ये हमारे मन को परेशान कर देता है, हमारी हिम्मत टूटने लगती है, इसलिए क्या करो कि इसको मरवा दो। अब राजा क्या करता है कि क्योंकि उन, वो जब राजा को ये बात बता रहे हैं तो उन लोगों को क्या लगता था कि हमारे साथ जो कुछ भी हो रहा है ये ये यिर्मयाह ऐसे बोलता है ना, इस वजह से हो रहा है, जबकि उनके साथ परमेश्वर ने ऐसा होने के लिए रखा था। तो वो बात यिर्मयाह उनको पहले बता देता था, पर उनको लगता था लेकिन कि ये बोलता है इसलिए हमारे साथ ऐसा होता है। तो उनको ये लगता था कि सारी जो भी परेशानी हमारे ऊपर पड़ रही है ना, इस सब की वजह कौन है? यिर्मयाह भविष्यवक्ता है। इसलिए वो राजा से कहते हैं कि भाई इसको तो मरवा ही दो तुम। लेकिन होता क्या है कि अब उसको मरवाने के लिए वो क्या प्लानिंग करते हैं, क्या योजना बनाते हैं कि इसको हम क्या करते हैं, इसको हम एक कुएं में डाल देते हैं। अब वो कुआं भी कैसा है, वो एक अंधा कुआं है। अंधा कुआं मैंने जैसे आपको पिछली बार बताया था, अंधे कुएं का मतलब क्या होता है कि पहले ऐसा होता था, अभी तो हमारे घरों में पानी आता है टैप से, है ना, लेकिन पहले क्या होता था, पहले लोग कुएं में से पानी भरते थे। कुआं क्या होता है, एक बहुत डीप एक गड्ढा होता है, है ना, और उसमें क्या होता है, उसमें पानी भरा होता है, तो वहां से लोग पानी निकालते थे। अब लेकिन क्योंकि ये एक अंधा कुआं था, मतलब कि उस कुएं का पानी जो था वो सूख गया था, लेकिन जो मिट्टी जो थी वो बहुत गीली मिट्टी थी, है ना, पानी भी नहीं था और मिट्टी भी सूखी नहीं थी, तो इसलिए वो जगह बड़ी ऐसी हो गई थी कि मतलब उसके अंदर कोई चीज डालो ना तो वो उस मिट्टी के अंदर घुस जाती थी। तो उन्होंने क्या प्लानिंग किया कि हम क्या करते हैं, हम यिर्मयाह को इसके अंदर फेंक देते हैं, अब होगा क्या, हमें भी कुछ करना नहीं पड़ेगा, और यिर्मयाह जो है वो उस मिट्टी में दब के वो मर जाएगा, क्योंकि उसको खाना भी नहीं वो देते, है ना। तो वो क्या करते हैं, वो यिर्मयाह को उसके अंदर फेंक देते हैं, है ना। अब होता क्या है कि यिर्मयाह को जब वो उसके अंदर डाल देते हैं, देखो यहाँ पे देखो ये दिखा रहे हैं ना कि ये अंधा कुआं कैसा है, गहरा सा कुआं है, और उसके अंदर वो यिर्मयाह को फेंक देते हैं। उसको योनातान के घर से वहां से निकाला था अंधेरे कमरों से, अब उसको वहां पे परमेश्वर उससे प्यार करते थे। तो फिर से एक वहां पे बंदा था जिसका नाम था अबेदमेलेक, है ना। और ये जो था, ये बंदा जो था, आ, ये एक कूशी था। कूशी यानी कि जो अफ्रीका के जैसे लोग होते हैं ना, वहाँ का वो रहने वाला था। तो उसको जब पता चलता है कि भाई इन्होंने यिर्मयाह को क्या किया है, उस कुएँ में डाल दिया है, क्योंकि वो भी परमेश्वर से प्यार करता था, परमेश्वर से डरता था, परमेश्वर की बात को मानता था। तो उसने क्या किया, उसने जाके फटाफट से राजा से क्या रिक्वेस्ट करी कि हे प्रभु, हे राजा, हे स्वामी, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने यिर्मयाह भविष्यवक्ता को उस अंधे कुएँ में डाल दिया है और ये तो उन्होंने उसके साथ बहुत बुरा किया है। और क्योंकि वो जो कुआँ है वो इतना खतरनाक है, इतना खराब है कि वहाँ की मिट्टी गीली है, यिर्मयाह ना तो वहाँ पे ठीक से बैठ पाएगा, और जो उसको एक रोटी भी जो मिलती थी अब वो भी नहीं मिल पा रही है। तो क्या करो, ये तो बहुत उसके साथ बुरा हुआ है, और अगर हमने उसको वहाँ पे डाल के छोड़ दिया तो वो वहाँ पे भूख से मर जाएगा, है ना। तो इसलिए क्या करो, क्योंकि उस नगर में रोटी भी खत्म हो गई थी, और जैसा मैंने अभी आपको पहले बताया कि रोटी खत्म हो गई थी, मुश्किल से यिर्मयाह को एक रोटी मिलती थी। अब जब उसको कुएँ में डाल दिया है तो वो रोटी भी उसको नहीं मिलेगी और वो मर जाएगा, है ना। लेकिन क्या हुआ कि जब एबेद मेलेक ने राजा से ये रिक्वेस्ट करी तो राजा ने क्या कहा, राजा ने उसको बोला कि ठीक है, तुम अपने यहाँ से थर्टी लोगों को लेकर जाओ, तीस, थ्री जीरो थर्टी लोगों को लेकर जाओ और उनको क्या करो, वहाँ ले जाके उस यिर्मयाह को उस गड्ढे में से निकालो। अब डालना उसमें यिर्मयाह को फेंकना तो बहुत आसान था, लेकिन निकालना बहुत मुश्किल था। क्यों? क्योंकि वहाँ नीचे कोई जा नहीं सकता था उसको लाने के लिए, कोई सीढ़ी भी नहीं लगा सकते थे, है ना, और यिर्मयाह भी ऊपर नहीं आ सकता था। तो उन्होंने क्या प्लान किया कि हम क्या करते हैं, हम नीचे रस्सी फेंकेंगे और यिर्मयाह उसको पकड़ के ऊपर आ जाएगा, है ना। लेकिन क्या हुआ, क्योंकि यिर्मयाह तो सारे उसके हाथ पैर सब मिट्टी से गीले हो गए थे, तो वो भी मुश्किल था कि यिर्मयाह रस्सी को पकड़ के ऊपर आ जाता, है ना। तो उन्होंने क्या किया, जब एबेद मेलेक और वो, वो कुछ लोग जब उसके साथ गए उसको निकालने के लिए, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने यिर्मयाह को रस्सी दी और साथ के साथ उन्होंने यिर्मयाह को कुछ कपड़े भी दिए, फटे पुराने कपड़े दिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने यिर्मयाह से बोला कि भाई कुआँ इतना गहरा है, तुम इसको पकड़ के तो तुम लटक के तो तुम ऊपर आ नहीं सकते हो, तो तुम क्या करो कि तुम्हारे चोट ना लग जाए तो तुम रस्सी, ये जो कपड़े जो हैं ये अपने दोनों हाथों की बगल में लगा लो और ये रस्सी को अपनी बगल में डाल लो, जिससे कि तुम्हारे जब हम तुमको ऊपर खींचेंगे तो तुमको चोट ना लगे, है ना। तो यिर्मयाह ने वैसे ही किया, उसने वो कपड़ों को अपनी बगल में लगा के और रस्सी को भी अपनी बगल में लगा लिया, जिससे कि उन्होंने उसको, उसको ऊपर खींच लिया, है ना। और ऊपर खींचने के बाद क्या होता है, ये देखो यहाँ पे कैसे, ये देखो ऐसे रस्सी को उसने डाला था, ये देखो यहाँ पर ऐसे रस्सी डाली थी और ऐसे उन कपड़ों को लगा लिया था और फिर उन्होंने उसको ऊपर खींच लिया, ठीक है। अब क्या होता है, कि फिर से जो ये जो सिदकिय्याह राजा जो है ये उसको अपने पास बुलाता है और फिर उससे पूछता है कि भाई अब तुम मुझे ये बताओ कि क्या परमेश्वर ने तुमको कोई बात बताई है, क्या कुछ परमेश्वर ने तुमको वचन बताया है, और जो कुछ भी परमेश्वर ने तुमको बताया तुम उसे छिपाना मत। क्यों? क्योंकि हो सकता है अब यिर्मयाह के मन में आए कि भाई मैं इनको सीधी सीधी बात बता देता हूँ तो ये फिर मुझे कोई कोई सजा दे देते हैं। इसलिए राजा कहता है कि तुम मतलब इस बात से घबराना नहीं, जो भी परमेश्वर ने तुमको बोला है तुम वो बात मुझे बता दो, है ना। तो इसलिए क्या होता है, अब यिर्मयाह बोलता है, यिर्मयाह क्या बोलता है कि परमेश्वर ने ये वचन बोला है कि जो बाबुल का राजा जो है वो जब वो तुम्हारे ऊपर चढ़ाई करेगा तो तुम क्या करो, तुम उससे लड़ने के बजाय तुम उसके साथ चले जाओ। मतलब क्योंकि वो तुमको पकड़ के ले जाए अगर, तो तुम उसके साथ चले जाना, क्योंकि अगर तुम उसके साथ चले जाओगे तो परमेश्वर बताता है कि तब तो तुम्हारी जान बच जाएगी, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो तुम सब लोग मारे जाओगे, क्योंकि वो फिर किसी को छोड़ेगा नहीं, वो सारे पूरे नगर को जला देगा, तुम लोगों को वो मार देगा। लेकिन इसके विपरीत परमेश्वर का वचन क्या कह रहा है, परमेश्वर क्या कह रहा है कि जब वो तुम्हारे ऊपर चढ़ाई करेगा तो तुम उसके साथ चले जाना, क्योंकि जब तुम जाओगे तो तुम बचोगे, नहीं तो क्या होगा कि तुम लोग सब लोग मारे जाओगे, है ना। और इस तरह से क्या होता है कि यिर्मयाह सिदकिय्याह को ये बात बताता है। अब सिदकिय्याह को पता था कि लोग तो ये बात समझ, ये सोच रहे हैं कि यिर्मयाह कुछ ना कुछ परमेश्वर का वचन बताता रहता है, तो अभी भी वो समझ जाएँगे कि राजा के पास यिर्मयाह गया था तो कुछ ना कुछ तो यिर्मयाह ने बताया होगा। तो वो उनको क्या बोलता है यिर्मयाह को कि अगर वो लोग आके तुमसे कुछ पूछें तो तुम उनको बता देना कि भाई मैंने तो राजा से ये रिक्वेस्ट करी है कि मुझे दोबारा से तुम वहां पे मत डाल देना। कहाँ पर? उस योनातान जो प्रधान है ना उसके घर की उस अंधेरी कोठरियों में, कमरों में मुझे मत डाल देना, है ना। और आ, अगर तो तुम आ, क्या नाम, ये बात जो है कि यहाँ लिखा है कि यदि हाकिम लोग ये सुनकर कि मैंने तुझसे बातचीत की है तेरे पास आकर कहने लगे, हमें बता तूने राजा से क्या कहा, हमसे कोई बात ना छिपा और हम तुझे ना मरवा डालेंगे, और ये भी बता कि राजा ने तुझसे क्या कहा। मतलब वो पूछेंगे कि मेरे और तुम्हारे बीच में क्या बात हुई, तो तुम उनको ऐसे ऐसे बता देना, है ना, कि मैंने राजा से बोला था कि भाई मुझे वहां दोबारा से वापस वहां पर मत भेजना, नहीं तो मैं मर जाऊंगा, ठीक है। तो जब उन लोगों ने आके यिर्मयाह से पूछा तो यिर्मयाह ने जैसा राजा ने उनको ब, उसको बताया था वैसा का वैसे ही यिर्मयाह ने उनको बता दिया कि भाई मैंने तो राजा से ये विनती करी है कि मुझे योनातान के घर में फिर मत भेजना, है ना। तो क्या हुआ, अब ये बात जो है, क्योंकि फिर से अगर उन लोगों को पता चलता तो वो फिर से यिर्मयाह को कोई ना कोई सजा फिर से जरूर दिलवाते, है ना।
अब क्या हुआ कि फिर परमेश्वर का वचन कहाँ पहुँचा? अबेदमेलेक कूशी से कह, परमेश्वर ने क्या कहा? यिर्मयाह से बोला कि जिस इंसान ने, जिस बंदे ने तुम्हारी मदद करी थी, जिसने तुमको गड्ढे में से निकलवाया था, वो कौन था? वो था एबेद मेलेक कूशी, है ना? तो उसके लिए परमेश्वर ने क्या कहा? क्योंकि उसने परमेश्वर के दास की सहायता करी थी, चिंता करी थी, तो उसके लिए परमेश्वर ने क्या बोला था? परमेश्वर ने बोला कि यहोवा तुझसे यूँ कहता है, देख मैं अपने वे वचन जो मैंने इस नगर के विषय में कहे हैं इस प्रकार पूरा करूँगा कि इसका कुशल ना होगा, हानि ही होगी, और उस समय उनका पूरा होना तुझे दिखाई पड़ेगा। परंतु यहोवा की ये वाणी है कि उस समय मैं तुझे बचाऊँगा और जिन मनुष्यों से तू भय खाता है तू उनके वश में नहीं किया जाएगा। तो परमेश्वर एबेद मेलेक से क्या कहता है कि जिन लोगों ने जो तो यिर्मयाह को परेशान किया और राजा ने परमेश्वर का वचन सुनने के बाद भी नहीं सुना, तो उनके साथ तो जैसा परमेश्वर ने बोला है बाबुल का राजा वैसा ही करेगा। लेकिन क्योंकि तुमने परमेश्वर की बात को सुना है और उस बात को सच्ची में माना है और साथ के साथ यिर्मयाह की भी तुमने मदद करी है, तो परमेश्वर क्या कह रहे हैं कि तुमको मैं जरूर बचाऊँगा, तुमको वो वहाँ पे किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा और बाबुल का राजा तुमको परेशान नहीं करेगा। ठीक है ना? तो बच्चों अब हम यहाँ पे देखेंगे कि हमने इस कहानी से क्या सीखा। क्या सीखा कि यिर्मयाह ने सब लोगों तक परमेश्वर की बात को कहने से यिर्मयाह कभी भी नहीं डरा। तो इसका मतलब क्या है कि हमें भी परमेश्वर का वचन या परमेश्वर की बात को बोलने में बिल्कुल नहीं डरना चाहिए, क्योंकि हम जीसस पापा के बच्चे हैं, हम यीशु मसीह के बच्चे हैं, तो हमें जो बात सच है वो बोलनी चाहिए, है ना। कभी भी आपको क्लास में कोई अगर आपके से कोई गलती होती है, सच में बिल्कुल सच में अपनी टीचर को बता देना चाहिए। घर में आपसे कोई गलती होती है, सच सच मम्मी पापा को बता देना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, है ना। क्यों? क्योंकि सच बात बोलने में नहीं डरना चाहिए, बल्कि झूठ बात बोलने से डरना चाहिए। झूठ बोलते हैं तो क्या होता है, परमेश्वर लोगों को तो अच्छा लगता है, लेकिन परमेश्वर को वो बात खराब लगती है, है ना। और क्योंकि झूठ और गलत बात बोलना या गाली देना, कोई भी ऐसी बात जो है वो बिल्कुल गलत बात है, परमेश्वर उसको पसंद नहीं करते हैं। लेकिन अगर हम सच बोलते हैं और जो कुछ भी परमेश्वर बोलते हैं उसको हम मानते हैं, तो उसमें क्या है, परमेश्वर हमसे खुश होते हैं, ठीक है। और आज की इस क्लास के ऊपर आधारित एक जो याद करने वाला जो पद है, जो आयत है, वो है मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता में सिद्ध होती है। दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय उसकी नौ पद, ठीक है। तो ये आपका याद करने वाली आयत है। मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता में सिद्ध होती है। उसका रेफरेंस है दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय उसका नौ पद, ठीक है। तो ये वाली आयत जो है ये आप याद करेंगे और आपको पता रहेगा कौन सी आयत है बच्चों। दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय नौ पद, है ना। और क्या है वो आयत? आपने देखा क्या है वो आयत? मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता में सिद्ध होती है।
क्या?
दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय नौ पद, ठीक है। अपना माइक ऑफ करके वहीं अपनी जगह पर बोलेंगे मेरे पीछे पीछे। मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता में सिद्ध होती है।
बोल बोल। तेरे तेरे लिए
दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय उसका नौ पद, ठीक है। तो ये आपको याद करना है, याद रहेगा आपको? जल्दी से थम्स अप करके दिखाइए। कौन कौन बच्चे याद करेगा? अभी किसी को याद हुआ है? रायका को याद हुआ है ये वाला पद? याद हो गया रायका? चलो एक बार ट्राई करते हैं, है ना। एक बार ट्राई करते हैं, देखते हैं कितना याद हुआ, ठीक है। रायका ऑन करो बेटा अपना माइक। शाबाश, ऑन कर। हाँ आप बोलो, ट्राई करो। मेरा अनुग्रह,
मेरा अनुग्रह
बोलो बेटा।
मेरा अनुग्रह
हाँ, मेरा अनुग्रह तेरे लिए
मेरा अनुग्रह तेरे लिए
बहुत है,
बहुत है,
क्योंकि
क्योंकि
मेरी सामर्थ
मेरी सामर्थ
निर्बलता में
निर्बलता में
सिद्ध होती है।
वृद्ध होती होती है।
दूसरा कुरिन्थियों
दूसरा कुरिन्थियों
बारह अध्याय
का बारह अध्याय
नौ पद।
नौ पद।
वेरी गुड ठीक है तो अब आप ये ध्यान रखेंगे कि नेक्स्ट संडे आपको ये वाली वर्स याद करके आनी है। ठीक है दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय नौ पद। ठीक है अभिनव, संदेश, रायका रेशॉन और कौन है यहाँ पे? मानसी है है ना? तो ये सब बच्चे याद करके आएँगे। रेशॉन आप याद करके आओगे? रेशॉन थम्स अप करो। वेरी गुड शाबाश। और अभिनव लर्न करके आएगा बेटा? शाबाश। चलिए ठीक है। तो आ, आज आज की स्टोरी आपको याद रहेगी? हमने कौन सी स्टोरी सुनी है? कौन बताएगा कौन सी स्टोरी सुनी है? <laughs> भूल गए इतनी जल्दी।
इंडिया।
है बेटा?
इंडिया।
अभिनव ज़ोर से बोलो बेटा।
इंडिया।
यिर्मयाह की स्टोरी वेरी गुड जल्दी से क्लैप कर दो अभिनव के लिए। वेरी नाइस संदेश ये बताओ कि अच्छा यिर्मयाह को उस कुएँ में से किसने निकलवाया था? क्या नाम था उस आदमी का? चलो रायका बताएगी।
उसका नाम था
ट्राई करो क्या नाम था उसका? संदेश को याद है क्या नाम था उसका? जिसने बोला था यिर्मयाह को उस कुएँ में से निकलवाने के लिए राजा से। रेशान आपको याद है? अभिनव आपको याद है? उसका नाम था एबेद मेलेक कुशी। बोलो एबेद मेलेक कुशी। ठीक है? अच्छा और यिर्मयाह को कितनी रोटी मिलती थी रोज खाने के लिए? वेरी गुड एक रोटी मिलती थी है ना?
एक रोटी।
है ना? एक रोटी मिलती थी ना? और फिर यिर्मयाह को कैसे निकाला था कुएँ में से? कुएँ में से कैसे निकाला था यिर्मयाह को?
और कपड़े
हाँ वेरी गुड
के
रस्सी और कपड़े के साथ। और कुआँ कैसा था? वो कुआँ कैसा था?
कुआँ बहुत मिट्टी गीली थी।
हाँ, गीली मिट्टी थी। और उसको बोलते क्या थे? कुएँ को क्या बोला था? क्या बोलते थे कुएँ को? कैसा कुआँ था वो?
गहरा।
अंधा कुआँ था, है ना? गहरा था। और उस कुएँ का नाम था अंधा कुआँ। क्यों बोलते थे अंधा कुआँ? जल्दी से बताओ, उसको अंधा कुआँ क्यों बोलते थे? जल्दी से बताओ क्यों बोलते थे उसको अंधा कुआँ?
क्योंकि वो बहुत काला होता था।
<laughs> क्योंकि उसमें पानी खत्म हो गया था, है ना? पानी खत्म हो गया था और उसकी मिट्टी गीली थी, उसमें से मतलब पानी नहीं निकाल सकते थे, इसलिए उसको बोलते थे अंधा कुआँ, है ना? क्योंकि अब वो किसी काम का नहीं था। ठीक है, चलो अब क्लास बंद करें, बंद करें क्लास भाई। थम्स अप ये थंब डाउन। रेशॉन, क्लास बंद करें? चलिए ठीक है, ओके, चलो बाय बाय।
आंटी एक छोटी सी प्रेयर कर दीजिए प्लीज।
बाय। लीव कर दो क्लास।
निशा आंटी,
हाँ जी, हाँ सलोनी।
आंटी आप एक छोटा एक प्रेयर कर दीजिए प्लीज।
अच्छा हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, प्रेयर करते हैं। चलो बेटा, join your hands, close your eyes, छोटी सी दुआ करेंगे, है ना। परमेश्वर पिता, प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा से पिताजी आपके सम्मुख आते हैं प्रभु, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिताजी आज की इस क्लास के लिए। प्रभु बच्चे बहुत छोटे हैं पिताजी, मुझे नहीं पता प्रभु अच्छे से परमेश्वर पिता बच्चों को समझ में आया या नहीं, लेकिन जो कुछ भी प्रभु जी बच्चों ने सुना है प्यारे प्रभु वो आप ही उनके मन में बना के रख सकते हैं प्रभु। आप दया करें पिताजी मेरे महान प्रभु और परमेश्वर पिता, ये बातें बच्चों के मन में बैठ जाएँ प्रभु जी दयाल पिता, और समय पे प्रभु जी दयाल पिता ये वचन फलवंत हो सके। बच्चों को बहुत आशीष देना प्रभु, बहुत पेशेंस के साथ इतना समय तक बच्चे बैठ पाते हैं, उसके लिए धन्यवाद करती हूँ प्रभु। जो कुछ भी इन्होंने सीखा है प्रभु जी दयाल पिता, उससे प्रभु बच्चों के ऊपर आपकी आशीष आए पिताजी, दया करें। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम के द्वारा सुन के ग्रहण कीजिए, आमीन। चलिए बाय बाय।